Once again welcome back to my YouTube channel. तो आज सीखने वाले हैं हम लोग index number, जिसमें सीखेंगे कोई भी डेटा का Laspeyres price index कैसे निकालेंगे, पासेस प्राइस इंडेक्स कैसे निकालेंगे एंड फिशर्स प्राइस इंडेक्स कैसे निकालेंगे। कोई भी अगर आपको क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो, तो आज सिखाऊंगा ये डेटा का Laspeyres, Paasche's and Fisher's price index number, इस डेटा का सिखाऊंगा। साथ में कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो उसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, कैसे बनाएंगे और स्टूडेंट कहाँ पे कंफ्यूज होता है, कहाँ पे सॉल्यूशन बिगाड़ लेता है, वो भी सिखाऊंगा। क्योंकि हमारे चैनल पे एक ही वीडियो में सारा कंसेप्ट क्लियर सिखा जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब भी कर देना, सब्सक्राइब के साथ इसको शेयर भी कर देना अपने दोस्तों में। तो चलिए शुरू करता हूँ। Index number ये आपको B B S, B B A, C A, B H M, economics class ten, businessstatistics में देखने को मिल जाता होगा। ये क्वेश्चन आता रहता है एग्जाम में, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, find Laspeyres, Paasche's and Fisher's price index number for the following data. तो यहाँ पे डेटा दिया हुआ है commodity, base year 2010, current year 2024। तो आपको याद रखना है, आपको यहाँ पे बेस ईयर दे या ना दे, करेंट ईयर दे या ना दे, यहाँ पे आपको नंबर में भी दे सकता है 2010, यहाँ पे दिया हुआ है 2024, ठीक है। बेस ईयर का मतलब होता है पहले का साल, जो साल होता है, जैसे कि 2008 हो दे सकता है, यहाँ पे 2002 दे सकता है, 1996 दे सकता है। करेंट ईयर का मतलब होगा 2024। अगर यहाँ पे 1996 है, यहाँ पे 2020 है, तो इसको मानेंगे बेस ईयर, इसको मान लेंगे करेंट ईयर। बस ये याद रखना है। एग्जाम में आपको इस प्रकार का टेबल दिया होगा, यहाँ पे कमोडिटीज़ है ए बी सी डी, आपका ज़रूरी नहीं है चार ही देगा, यहाँ पे ए बी सी भी दे सकता है, A B C D E भी दे सकता है, तो उसको देख के डरना बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे price per unit R S दिया हुआ है, एक्सपेंडिचर दिया हुआ है, प्राइस पर यूनिट दिया हुआ है, एक्सपेंडिचर दिया हुआ है। तो प्राइस पर यूनिट के प्लेस पे आपको सिर्फ प्राइस दे देगा, एक्सपेंडिचर के प्लेस पे क्वांटिटी भी दे सकता है, ठीक है। इसके प्लेस पे प्राइस दे सकता है, एक्सपेंडिचर के प्लेस पे क्वांटिटी भी दे सकता है। तो आपको एक बात क्या बताना चाहता हूँ कि क्वेश्चन में टेबल कैसा भी हो, ठीक है, उसका सॉल्यूशन हमको, हम लोग एक ही टाइप से करेंगे। तो सबसे पहले आपको अगर पूछा हुआ है find Laspeyres, Paasche's and Fisher's price index number for the following data, अगर डेटा दिया हुआ है तो सबसे पहले सॉल्यूशन यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। और सॉल्यूशन लिखने के बाद आप लोग क्या करिएगा, एक टेबल बनाइएगा। तो चलिए टेबल बना लेते हैं। कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले आपको क्या करना है, टेबल बनाना है। तो वो टेबल चलिए बना लेते हैं।
तो इस प्रकार का टेबल आप लोग बना लीजिएगा। तो यहाँ पे आपका कोई भी क्वेश्चन आए, आपको अगर Laspeyres, Paasches and Fishers पूछा हुआ है, या Laspeyres सिर्फ पूछा हुआ है, या सिर्फ paasches पूछा हुआ है, या सिर्फ fishers भी पूछ सकता है, या दोनों पूछ सकता है, या तीनों पूछ सकता है आपके एग्जाम में। और टेबल कैसा भी हो, यहाँ पे एग्जाम में टेबल कैसा भी हो, सबसे पहले सॉल्यूशन लिख के आपको याद रखना है कि यही टेबल आपको हमेशा बना लेना है इस तरह से, ठीक है। तो क्या करना है आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे कमोडिटीज़ दिया हुआ है तो मैंने यही कमोडिटीज़ यहाँ पे लिख लिया। आपको हमेशा लिखना है P zero Q zero, P zero Q zero, P one Q one, P one Q one, P zero Q one, P one Q zero, ऐसा टेबल हमेशा बनाना है, कैसा भी क्वेश्चन आएगा तो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो कमोडिटीज़ है ए बी सी डी, वही मैं यहाँ पे लिख दूंगा A B C and D, इस तरह से मैं लिख दूंगा। अब पी जीरो का मतलब क्या होता है, ये प्राइस जो होता है बेस ईयर में, बेस ईयर का जो प्राइस होता है, यहाँ पे क्या है, बेस ईयर में प्राइस क्या दिया हुआ है टू फोर वन फाइव, उसका मतलब होता है पी जीरो का मतलब होता है बेस ईयर का प्राइस है। तो यहाँ पे भी लिख दूंगा वही, ये टू फोर वन फाइव है, ये लिख दूंगा टू फोर वन फाइव, इस तरह से आपको लिख लेना है, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको एक बात बता दूं, यहाँ पे अगर क्वांटिटी दिया हो, बेस ईयर का क्वांटिटी, ये क्यू जीरो का मतलब होता है बेस ईयर का क्वांटिटी है, ठीक है। ये क्यू जीरो का मतलब क्या है, बेस ईयर का क्वांटिटी है। यहाँ पे देख सकते हैं ये बेस ईयर है, यहाँ पे क्वांटिटी नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे एक्सपेंडिचर दिया हुआ है। बेस ईयर का एक्सपेंडिचर बोले तो पी जीरो क्यू जीरो होता है, याद रखना है। अगर यहाँ पे क्वांटिटी देता तो मैं यहाँ पे लिखता, ठीक है। यहाँ पे एक्सपेंडिचर दिया हुआ है, एक्सपेंडिचर का मतलब होता है पी जीरो क्यू जीरो, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वही खर्च हुआ ना हमारा। तो याद रखना अगर एक्सपेंडिचर आपका दे रहा है, इसका मतलब है बेस ईयर का ये एक्सपेंडिचर है, ठीक है, खर्च है। तो यह कितना है फोर्टीन सिक्सटीन टेन ट्वेंटी फाइव, वही मैं लिखूंगा यहाँ पे फोर्टीन सिक्सटीन टेन ट्वेंटी फाइव। तो अधिकांश जो स्टूडेंट होता है यहीं पे बिगाड़ लेता है। ये क्या सोचता है, एक्सपेंडिचर दिया होता है क्वांटिटी में रख देता है, ये बेस ईयर के क्वांटिटी में फिलअप कर देता है। तो ये जो वैल्यू है ये क्वांटिटी में नहीं रखना है, आपको पी जीरो क्यू जीरो में रखना है, याद रखना है। यहाँ पे अगर एक्स क्वांटिटी दिया होता, ठीक है, क्वांटिटी बोला जाता, यहाँ पे क्वांटिटी आर एस होता तो ये इसमें जाता, ये क्वांटिटी होता तो किसमें जाता, इस टेबल में जाता। तो बच्चे लोग यहीं पे बिगाड़ लेते हैं, ठीक है। तो उसके बाद ये हो गया। अब इसका मतलब क्या है, करंट ईयर का, ये करंट ईयर का प्राइस है। तो करंट ईयर का प्राइस कितना दिया हुआ है, ये हमारा रहा करंट ईयर। करंट ईयर का प्राइस फाइव एट टू टेन है, तो वही लिख दूंगा मैं यहाँ पे पी वन में फाइव एट टू टेन, ठीक है, इस तरह से। अब फिर से एक्सपेंडिचर दिया हुआ है, ठीक है, तो करंट ईयर का एक्सपेंडिचर का मतलब क्या हुआ, पी वन क्यू वन हुआ, ये पी वन क्यू वन है, ठीक है। अगर यहाँ पे क्वांटिटी होता वो क्यू वन में जाता, याद रखने है। एक्सपेंडिचर किस में जाएगा, पी वन क्यू वन में जाएगा, हमेशा याद रखना है आपको।
तो यहाँ पे वही लिख देता हूँ, seventy five, forty, twenty four, forty, twenty four और जो लास्ट का नंबर है वो है हमारा सिक्सटी, ठीक है। इतना हम लोग भर चुके हैं, फिलअप कर चुके हैं। तो यहाँ पे याद रखना है क्या बात है, अगर प्राइस दिया हो, यहाँ पे बेस ईयर का प्राइस है, ये बेस ईयर का क्या हुआ, पी जीरो क्यू जीरो हुआ, ये प्राइस पर यूनिट जो है ये आपका करेंट ईयर का प्राइस है पी वन, ये हमारा हुआ पी वन क्यू वन। अगर यहाँ पे क्वांटिटी होता तो क्यू जीरो में लिखते, इसमें फिलअप करते, अगर यहाँ पे भी क्वांटिटी होता उसको क्यू वन में फिलअप करते। इस तरह का क्वेश्चन आपको देगा। तो, तो चलिए अब क्या करेंगे, इस तरह का टेबल बन चुका है। इस तरह का टेबल बनने के बाद हम लोग को क्यू जीरो नहीं दिया हुआ है तो क्यू जीरो फाइंड आउट कर लेते हैं। तो क्यू जीरो को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, इसको ये जो फोर्टी है इसको दो से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो फोर्टी डिवाइड बाई टू करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा ट्वेंटी, तो इसमें लिख दूंगा मैं ट्वेंटी। फिर सिक्सटीन को फोर से डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा फोर, तो फोर हो जाएगा, ठीक है। इसको टेन को डिवाइड से वन से कर देंगे तो कितना आ जाएगा टेन, टेन हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करूँगा तो कितना आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो कभी-कभी क्या दिया रहता है यहाँ पे, आपको एक और बात बता दूँ, यहाँ पे क्वांटिटी दे देता है, एक्सपेंडिचर दे देता है, ठीक है। क्वांटिटी एक्सपेंडिचर, तो क्वांटिटी का मतलब क्यू जीरो हो गया, एक्सपेंडिचर का मतलब पी जीरो क्यू जीरो हो गया। तो उस वक्त हमारा पी जीरो नहीं दिया होगा तो पी जीरो कैसे निकाल लेंगे, फोर्टी को डिवाइड ट्वेंटी से करेंगे तो टू आएगा ना, तो उस तरह से भी आपको क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। तो ये याद करके आप लोग जाना, ठीक है। कभी-कभी प्राइस नहीं देता है, क्वांटिटी एक्सपेंडिचर दे देगा, कभी-कभी प्राइस एक्सपेंडिचर देगा, क्वांटिटी नहीं देगा, कभी-कभी प्राइस क्वांटिटी दे देगा, एक्सपेंडिचर नहीं देगा। तो याद लिख लेना है, ये प्राइस है, क्वांटिटी है, ये एक्सपेंडिचर है, ठीक है। प्राइस क्वांटिटी एक्सपेंडिचर बस याद रख लेना है। ये करेंट ईयर का प्राइस, करेंट ईयर का क्वांटिटी, करेंट ईयर का एक्सपेंडिचर है। बेस ईयर का प्राइस, बेस ईयर का क्वांटिटी, बेस ईयर का एक्सपेंडिचर होता है। उसी तरह से हम लोग यहाँ पे क्यू वन निकालना है, पी वन क्यू वन दिया हुआ है, अब पी वन है तो क्यू वन कैसे निकालेंगे, इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव डिवाइड बाई फाइव करूँगा तो कितना हो जाएगा fifteen, forty divide by eight करूँगा तो कितना हो जाएगा five, twenty four divide by two करूँगा तो ट्वेल्व, सिक्सटी डिवाइड बाई टेन करूँगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, ठीक है। इतना हो चुका है। अब यहाँ पे क्या है बनाना, हमको हमेशा ये टेबल बनाना है, याद रख लेना है। पी जीरो क्यू वन है, पी जीरो हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे है, क्यू वन हमारा कहाँ पे है, यहाँ पे है। इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आ जाएगा थर्टी। उसी तरह से पी जीरो को क्यू वन से जब मल्टीप्लाई करूँगा तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, वन को क्यू वन से मल्टीप्लाई करूँगा, one into twelve twelve, five को सिक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो वो आ जाएगा हमारा थर्टी। उसी तरह से पी वन क्यू जीरो निकाल लेना है, ठीक है। तो पी वन हमारा यहाँ पे है, इसको ब्लू पेन से दिखा देता हूँ, ठीक है। पी वन हमारा यहाँ पे है, क्यू जीरो हमारा यहाँ पे है, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी इंटू फाइव कितना हो जाएगा हमारा हंड्रेड। उसी तरह से एट इंटू फोर को मल्टीप्लाई करूँगा तो thirty two, ten into ten को यहाँ पे पी वन क्यू जीरो है, ठीक है, P one twenty into five करूँगा तो हंड्रेड। उसी तरह से एट इंटू फोर करूँगा तो थर्टी टू हो जाएगा। उसी तरह से टेन इंटू टू करूँगा ना, टेन इंटू टू करूँगा तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी, हंड्रेड नहीं होगा, इसको इसको मल्टीप्लाई नहीं करना है, इसको इसको मल्टीप्लाई करना है। Four into eight thirty two, ten into two twenty, five into ten fifty. इस तरह से हमेशा आपको निकाल लेना है। इतना निकालने के बाद अब क्या करेंगे, समेशन निकाल लेंगे। समेशन हमेशा summation P zero Q zero का निकालेंगे, ठीक है। पहले समेशन पी जीरो क्यू जीरो का निकाल लेंगे। इन चारों को fourteen plus sixteen plus ten plus twenty five जब ऐड करूँगा, इन चारों नंबरों को जब ऐड करूँगा, जोड़ूंगा तो नाइन्टी वन हो जाएगा, ठीक है। ये निकाल लेंगे। उसके बाद summation P one Q one निकाल लेंगे, पी वन क्यू वन, इसको seventy five plus forty plus twenty four plus sixty, इन चारों नंबरों को जोड़ देना है, ऐड करना है। जब ऐड कर लेंगे तो वन नाइन्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से लिख लेंगे। उसी तरह से इसका भी समेशन निकालेंगे, summation P zero Q one का, इसका समेशन निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, thirty plus twenty plus twelve plus thirty कितना आएगा, thirty thirty sixty plus twenty eighty plus twelve ninety two आ जाएगा। यहाँ पे नाइन्टी टू लिख लूँगा। उसी तरह से इसका भी समेशन निकाल लेना है तो वो क्या आएगा, summation P one Q zero, P zero Q one है, P zero Q one, summation P one Q zero लिख लूँगा। इसके बाद इसको ऐड कर लूँगा, hundred plus thirty two hundred thirty two, hundred thirty two plus twenty hundred fifty two, hundred fifty two plus fifty करूँगा तो कितना आ जाएगा, टू हंड्रेड टू आ जाएगा। अब हमको क्या निकालना था वो देखेंगे और फार्मूला लगा लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को पूछा था find Laspeyres, तो पहले Laspeyres निकाल लेंगे, उसके बाद paasches निकाल लेंगे, उसके बाद fisher's price index निकाल लेते हैं। तो चलिए आपको फार्मूला लिख के इसका आंसर सॉल्यूशन करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हमको Laspeyres price index निकालना था। तो Laspeyres price index को डिनोशन होता है पी जीरो वन, ठीक है, एल ए, इसका मतलब है Laspeyres price index, ठीक है। इसका मतलब क्या है, Laspeyres price index है। तो इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है summation P one Q zero divide by summation P zero Q zero into hundred होता है।
ठीक है, is equal to summation P one Q zero कितना है हमारा, P one Q zero two hundred two है, वही लिख लूँगा यहाँ पे, टू हंड्रेड टू है ना, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे टू हंड्रेड टू है, वही लिख लूँगा। Divide by summation P zero Q zero कितना है, नाइन्टी वन इंटू हंड्रेड है, हंड्रेड हो गया, इज इक्वल टू। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा two twenty one point nine eight, हमारा Laspeyres price index निकल चुका है इस तरह से। अब निकाल लेते हैं पासेस प्राइस इंडेक्स, ठीक है। तो इसी तरह से पी जीरो वन लिख लूँगा मैं, P zero one Paasche's price index, इस तरह से डिनोशन करते हैं, ठीक है। पासेस प्राइस इंडेक्स का Laspeyres का ऊपर आप लोग देख ही रहा होगा, यहाँ पे Laspeyres हो गया, इसको बोलते हैं पासेस प्राइस इंडेक्स। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है summation P one Q one divide by summation P zero Q one multiply by hundred. ये फार्मूला है, आपको याद रखना है। Summation P one Q one कितना है हमारा, one ninety nine divide by summation P zero Q one कितना है, summation P zero Q one ninety two, तो यहाँ से नाइन्टी टू कर दूंगा, इंटू हंड्रेड है, हंड्रेड कर दूंगा। इन वन नाइन्टी नाइन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके डिवाइड करूंगा नाइन्टी टू से, तो हमारा आ जाएगा two one six point three zero. ये हमारा पासेस प्राइस इंडेक्स हो चुका है। तो Laspeyres पासेस सिर्फ पूछा जाएगा तो बस इतना ही कर लेना। ये निकल चुका है, ये निकल चुका है। अब ये लास्ट का है तो ये भी निकाल लेता हूँ फिशर्स प्राइस इंडेक्स। तो चलिए इसको फिशर्स का भी निकाल देते हैं, तो हमारा एंड हो जाएगा। सो जो लास्ट का है फिशर्स को डिनोट करते हैं P zero one F I से, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है रूट में, ठीक है। तो रूट में क्या होता है formula, summation P one Q zero divide by summation P zero Q zero multiply summation P one Q one divide by summation P zero Q one, इसको करके मल्टीप्लाई बाई इस तरह से हंड्रेड। हंड्रेड रूट में नहीं होता है, ठीक है, ये रूट में नहीं होता है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे देख सकते हैं इसको और इसको रूट में तो रखा है ना, यही फार्मूला का मल्टीप्लाई तो किया है ना। अब वैल्यू रख देंगे, ठीक है। तो वैल्यू रखेंगे तो is equal to root under कर दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पी वन क्यू जीरो कितना आया था, यहाँ पे देख सकते हैं two hundred two divide by P zero Q zero कितना आया था ninety one into P one Q one कितना आया था, summation P one Q one one ninety nine divide by ये क्या है पी जीरो क्यू वन है, summation P zero Q one, P zero Q one किधर है नाइन्टी टू, यहाँ पे नाइन्टी टू लिख दूंगा, ठीक है, मल्टीप्लाई हंड्रेड हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो इतना करने के बाद जब इसको सॉल्व करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा two one nine point one two three. ये आप लोग कैलकुलेटर करके निकाल सकते हैं।